नमस्कार, आप देख रहे हैं NMF news, आपके साथ मैं हूं Namrata चौधरी। आज बात करेंगे महाराष्ट्र की। महाराष्ट्र में विधानसभा चुनाव होने हैं, तारीखों का ऐलान हो गया है और इसी के साथ जो दो अलग-अलग गठबंधन बने हुए हैं वो भी एक्टिवली काम कर रहे हैं और उसके नेता भी जमीनी स्तर पर उतरकर अब काम करने लग गए हैं। लेकिन आज हम विशेष तौर पर चर्चा करेंगे देवेंद्र फडणवीस की। देवेंद्र फडणवीस को लेकर तमाम तरह के कयास लगाए जा रहे थे, लेकिन जो पहली लिस्ट जारी की गई BJP की तरफ से, उसमें यह तय हो गया कि देवेंद्र फडणवीस कम से कम BJP के राष्ट्रीय अध्यक्ष तो नहीं बनने जा रहे। आपको याद होगा पिछले काफी वक्त से चर्चा तेज थी कि देवेंद्र फडणवीस को BJP का राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाया जा सकता है। ऐसा इसलिए क्योंकि देवेंद्र फडणवीस पांच साल बखूबी महाराष्ट्र में सरकार चला चुके हैं, संगठन में काम करने का उनको अनुभव है, अधिकारी उनके राज में बहुत अच्छे से काम करते हुए नजर आए और पांच साल बिना किसी लाग लपेट के, बिना किसी दाग के अपनी सरकार चलाना बहुत बड़ी बात होती है। देवेंद्र फडणवीस उन नेताओं में शुमार होते हैं जिनको कहा जाता है कि उसूलों के बहुत पक्के हैं, किसी के दबाव में नहीं आते, फिर चाहे वो कोई भी हो। लेकिन जब एकनाथ शिंदे शिवसैनिकों को लेकर BJP के साथ आ गए, विलय नहीं किया पार्टी का, गठबंधन कर लिया और महायुति में एड ऑन हो गए, उस वक्त एकनाथ शिंदे को महाराष्ट्र का सीएम बना दिया गया। बड़ी बात यह रही कि देवेंद्र फडणवीस ने तो इसे किसी भी तौर पर नहीं देखा, लेकिन देवेंद्र फडणवीस के समर्थकों ने इसे उनके अपमान के तौर पर देखा। बहुत सारी बातें हुई, कहा जाने लगा कि देवेंद्र फडणवीस के कैबिनेट में जो मंत्री हुआ करते थे उनको मुख्यमंत्री बनाकर देवेंद्र फडणवीस को उप मुख्यमंत्री बनाना बिल्कुल भी ठीक नहीं है। फिर वो तस्वीरें आपको याद होंगी जिसमें एकनाथ शिंदे प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, देवेंद्र फडणवीस उनके बराबर में बैठे हुए हैं, एकनाथ शिंदे उनसे कुछ पूछ रहे हैं। बहुत सारे कयासबाजी उस वक्त भी लगाई गई। लोगों ने कहा कि मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे भले ही बन गए, लेकिन सारी बातें, सारी चीजें वो देवेंद्र फडणवीस से पूछकर ही कर रही हैं और शायद ऐसा सच में भी था। और एकनाथ शिंदे भले ही मुख्यमंत्री बन गए हों, क्योंकि हर कोई ये बात जानता है कि एकनाथ शिंदे के महायुति में आ जाने के बाद ही उद्धव की सरकार गिरी थी, तो ऐसे में ये पहले से तय हो सकता है, बहुत ज्यादा चांसेस हैं कि ये पहले से तय हो सकता था कि आप आइए और आपको मुख्यमंत्री बनाया जाएगा। लेकिन अगर एकनाथ शिंदे के समर्थक इस गलतफहमी में हैं कि अगर इस बार महाराष्ट्र विधानसभा चुनावों में महायुति की सरकार बनती है तो फिर से एकनाथ शिंदे मुख्यमंत्री बनेंगे, तो ये सबसे बड़ा मुगालता होगा, सबसे बड़ी गलतफहमी होगी।
देवेंद्र फडणवीस ने भले ही इसे अपमान के तौर पर नहीं लिया, लेकिन बहुत सारे BJP के ऐसे नेता जो देवेंद्र फडणवीस के खेमे के हैं, वो इसे अपमान के तौर पर ही लेकर बैठे हैं और इस अपमान का बदला लेने के लिए वो पूरी तरीके से तैयार हैं। देवेंद्र फडणवीस बेहद सुलझे हुए आदमी माने जाते हैं और शायद इसीलिए बार बार ये कहा जा रहा था कि देवेंद्र फडणवीस को BJP का राष्ट्रीय अध्यक्ष भी बनाया जा सकता है। अब जो पहली लिस्ट जारी हुई BJP की तरफ से, उसमें साफ तौर पर ऐलान कर दिया गया कि देवेंद्र फडणवीस अपनी पारंपरिक सीट से चुनाव लड़ने जा रही हैं। तो एक बात तो तय हो गई कि देवेंद्र फडणवीस राष्ट्रीय अध्यक्ष नहीं बनने जा रहे, क्योंकि वो महाराष्ट्र की ही राजनीति करेंगे। और दूसरी कयासबाजी जो उनको लेकर थी कि महाराष्ट्र से उनको निकाला जाएगा, केंद्र में उनको लाया जाएगा, वो कयासबाजी भी थम गई, क्योंकि 23 नवंबर को नतीजे आएंगे और 26 नवंबर तक सरकार बननी है। तो एकदम से तो ऐसा हो नहीं जाएगा कि नतीजे आए और तुरंत उनको केंद्र में ले आया जाए या फिर राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाया जाए। तो केंद्र की तरफ से, या फिर मुझे कहना चाहिए BJP के केंद्र की तरफ से, यानी कि आलाकमान की तरफ से जो फैसला लिया गया है देवेंद्र फडणवीस को लेकर, उसने दोनों खबरों पर विराम लगा दिया। पहली खबर ये कि उनको महाराष्ट्र से नहीं दूर लेकर जाया जा रहा, नहीं उनको केंद्र में लाया जा रहा, नहीं उनको दिल्ली बुलाया जा रहा। और दूसरी खबर ये कि उन्हें अध्यक्ष भी नहीं बनाया जा रहा। हालांकि इन सब के बीच फिर एक और सवाल खड़ा हो गया कि अध्यक्ष कौन बनेगा, क्योंकि जल्द ही इसका भी फैसला होना है। इसको लेकर भी आरएसएस और BJP आला कमान में कभी-कभी मतभेद की खबर आ जाती है। कहा जाता है कि आरएसएस चाहता है कि उनका आदमी चेयर पर बैठे, वो नहीं चाहते कि कठपुतली बनकर आगे बढ़े, वो चाहते हैं कि जो फैसले आरएसएस ले, जो विचारधारा आरएसएस की है, उसको BJP के अंदर लेकर जाया जाए। इन सबसे इतर वापस फडणवीस पर आ जाइए तो फडणवीस से जुड़ी हुई जो दो खबरें थी, या कह लीजिए जो कयासबाजियों का दौर था, वो अब ऑलमोस्ट शांत हो गया है। एकनाथ शिंदे का क्या होगा? एकनाथ शिंदे को मुख्यमंत्री पद से हटाया जा सकता है अगर महायुति की सरकार फिर से बनती है महाराष्ट्र में, इतना तय है। मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस के बनने के चांसेस इसलिए भी ज्यादा हैं क्योंकि देवेंद्र फडणवीस से बड़ा चेहरा BJP के लिए महाराष्ट्र में कौन है, आप बताइए। देवेंद्र फडणवीस बेहद सुलझे हुए हैं और महाराष्ट्र के दायरे में उनको रखना, पहली बात तो यह बताता है कि जिस चीज पर, जिस उसूल पर देवेंद्र फडणवीस चल रहे थे वो साफ हो गया। वो महाराष्ट्र छोड़कर नहीं जाना चाहते थे, वो शिवराज सिंह चौहान की तरह अपना प्रदेश छोड़कर दिल्ली में आकर केंद्र में नहीं बैठना चाहते थे, तो वो सारी चीजें तो तय हो गई। दूसरी बात, देवेंद्र फडणवीस ने यह भी साबित कर दिया कि जिस तरीके से मैंने पांच साल सरकार चलाई, सोचिए आजादी के बाद BJP का पहला मुख्यमंत्री बना, ये बड़ी बात थी और बखूबी चलाई पांच साल उन्होंने सरकार। इसीलिए कहा जा रहा है कि देवेंद्र फडणवीस अपने उसूलों पर चलकर BJP के फैसलों पर खरे साबित हुए हैं और इसीलिए इस बार जब उन पर दांव लगाया जा रहा है तो वो एक बार फिर उम्मीदों पर खरे उतरने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे।
एकनाथ शिंदे का अच्छा खासा वोट बैंक है, देवेंद्र फडणवीस का भी अच्छा खासा वोट बैंक है। सबसे बड़ी बात यह है कि एकनाथ शिंदे को जब मुख्यमंत्री बनाया गया तो किसी को कोई आपत्ति नहीं थी। आपत्ति थी कि देवेंद्र फडणवीस का डिमोशन क्यों कर दिया, उनकी क्या गलती थी। लेकिन ये BJP है, यहां पर इसी तरीके से फैसले लिए जाते हैं। आज कोई अर्श पर पहुंच गया, कल को किसी और को अर्श पर पहुंचा दिया जाएगा। लेकिन इतना तय है कि महाराष्ट्र में BJP हरियाणा वाली गलती नहीं करेगी। मसलन खट्टर साहब को हटाने में थोड़ी सी देर कर दी, अगर देर ना की होती तो शायद लोकसभा चुनावों के नतीजे भी हरियाणा में बदल सकते थे। और बाकी विधानसभा चुनावों में तो हमने देखा किस तरीके से BJP ने अच्छा प्रदर्शन किया और एक बार फिर, यानी कि मुझे कहना चाहिए तीसरी बार सरकार बनाने में कामयाब हुई है BJP हरियाणा में। महाराष्ट्र में क्या होगा? कुछ लोग कहते हैं कि उद्धव के साथ लोगों की सिंपैथी है, लोगों का प्यार है, लेकिन यकीन मानिए एकनाथ शिंदे जब महायुति के साथ आए हैं, BJP के साथ उन्होंने गठबंधन किया है, तो ये मैसेज भी लोगों के बीच गया है कि उद्धव ठाकरे वो वाले उद्धव ठाकरे नहीं रहे जो बाला साहेब ठाकरे के वक्त में थे, या फिर ये कह लीजिए उद्धव ठाकरे ने अपनी शिवसेना को वैसा नहीं छोड़ा जिन उसूलों पर बाला साहेब ठाकरे चलते थे। उन्होंने तो कसम खा रखी थी कि कुछ पर्टिकुलर दलों से गठबंधन नहीं करना, इस विचारधारा के लोगों के साथ नहीं जाना। उद्धव ठाकरे ने क्या किया? सत्ता में आने के लिए, मुख्यमंत्री बनने के लिए उन्हीं लोगों के साथ गठबंधन किया जिनसे उनके पिता सख्त नफरत करते थे। तो उसूल तो वहीं खत्म हो गए उद्धव ठाकरे के, और इसीलिए जो असली शिव सैनिक थे वो एकनाथ शिंदे के साथ चले आए। अच्छा, ये भी कहा जाता है कि अगर एकनाथ शिंदे BJP में शामिल हो जाते या विलय कर लेते तो शायद वो बात ना आती, लेकिन उन्होंने शिव सैनिकों का जो वर्चस्व है उसे भी कायम रखा, शिवसेना का वर्चस्व भी कायम रखा, और शायद इसीलिए चुनाव आयोग ने भी असली शिवसेना के तौर पर शिंदे के हाथ में कमान सौंपी और यहां पर भी उनको जीत हासिल हुई। उद्धव ठाकरे एक बार फिर से सत्ता में आने के लिए तरस रहे हैं और शायद इसीलिए महाराष्ट्र से अलग-अलग तरह की खबरें निकलकर सामने आती हैं। कभी खबर आती है फडणवीस ने फोन मिला दिया उद्धव ठाकरे को, कभी खबर आती है संजय राउत ने फोन मिला दिया। देखिए, चुनाव होने हैं और चुनावों के दौरान इस तरीके से खबरें आना, नेताओं का पाला बदलना जग जाहिर है, हर चुनाव में होता आया है। इस चुनाव में अगर हुआ तो कोई बड़ी बात नहीं होगी। लेकिन बात घूम फिर कर आ जाती है देवेंद्र फडणवीस पर। जैसा कि मैंने शुरुआत में भी कहा कि आज चर्चा का विषय देवेंद्र फडणवीस ही है और चर्चा ये कहती है कि अगर महायुति की सरकार महाराष्ट्र में बनती है तो देवेंद्र फडणवीस मुख्यमंत्री हो सकते हैं। और इसी के साथ केंद्र में नहीं जा रहे हैं, दिल्ली नहीं आ रहे हैं, महाराष्ट्र नहीं छोड़ रही हैं। शिवराज सिंह चौहान को भी मध्य प्रदेश के लोगों ने कितना प्यार दिया ये आप बखूबी जानते हैं। साढ़े आठ लाख के वोटों के मार्जिन से भला कोई जीतता है? जीते हैं ना, शिवराज सिंह चौहान जीते हैं। इतना अंतर तो देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के वोटों में नहीं रहा, वो भी डेढ़ लाख के मार्जिन से जीते हैं। लेकिन साढ़े आठ से नौ लाख के मार्जिन से अगर शिवराज सिंह चौहान जीतते हैं और मुख्यमंत्री भले ही मोहन यादव बन गए, लेकिन आज भी शिवराज के घर पर लिखा है मामा का घर, खुला दरबार है, कोई भी अपनी समस्या लेकर जाता है उस समस्या का निदान होता है। तो इसी तरीके के नेता बताए जाते हैं देवेंद्र फडणवीस महाराष्ट्र में। हर एक नेता को खींचकर दिल्ली ले आना BJP के लिए सॉल्यूशन नहीं हो सकता, और नेताओं को तैयार करने की जरूरत है। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि अगर देवेंद्र फडणवीस को महाराष्ट्र का मुख्यमंत्री बनाया जाता है, अगर महायुति की सरकार आती है, तो फिर यह भी समझ लीजिए कि एकनाथ शिंदे को भी इससे कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, क्योंकि उन्हें जरूरत से ज्यादा मिला है, सम्मान भी, पोजीशन भी, और अब देवेंद्र फडणवीस के हाथ में एक बार फिर से कमान आ जानी चाहिए, ऐसा उनके समर्थक तो कम से कम उम्मीद लगा ही रही है। बहरहाल महाराष्ट्र की राजनीति से जुड़ी जो भी खबर आएगी वो आप तक जरूर पहुंचाएंगे, चुनावों से जुड़ी हुई जो भी अपडेट आएगी वो आप तक पहुंचाएंगे। लेकिन ये जो समीकरण बन रही है, सियासी समीकरण, इसको लेकर आप क्या राय रखते हैं कमेंट करके जरूर बताइएगा। बाकी देवेंद्र फडणवीस और एकनाथ शिंदे में से आप फ्यूचर में अगर मौका मिलता है BJP को या महायुति की सरकार आने का मौका मिलता है महाराष्ट्र में, तो आपके हिसाब से इन दोनों में से बेटर नेता मुख्यमंत्री के तौर पर कौन हो सकता है? कमेंट सेक्शन में अपनी राय हमें जरूर दीजिएगा। नमस्कार।